नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Cyber Cafe HP में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि मंडी डिस्ट्रिक्ट में जो है आपका JOA IT post code नौ सौ उनतालीस का जो है Paper Leak हुआ था, तो उसमें क्या आज की अपडेट आई है, सबसे पहले आपको आज की अपडेट के ऊपर ले चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Paper Leak मामले के सभी नौ आरोपियों को मिली जमानत। दोस्तों जितने भी आपके नौ आरोपी यहाँ पे गिरफ्तार किए गए थे, जिसमें कि टीचर, प्रोफेसर, क्लर्क और स्टूडेंट तक जो है गिरफ्तार किए गए थे, लेकिन कल जो है उनको कोर्ट से जमानत जो है मिल चुकी है। अगर हम डिटेल से इसके बारे में बात करें, जिला मंडी में 24 अप्रैल को junior office assistant IT series B का प्रश्न पत्र लीक होने के मामले में सभी नौ आरोपियों को जमानत मिल गई है। पुलिस ने सभी नौ आरोपियों को सोमवार को सुंदरनगर न्यायालय में पेश किया। अदालत ने उन्हें जमानत पर रिहा कर दिया है। एसपी मंडी शालिनी अग्निहोत्री ने बताया कि सोमवार को सभी नौ आरोपियों को सुंदरनगर न्यायालय में पेश किया गया। अदालत ने सभी आरोपियों को जमानत पर रिहा कर दिया है। बताया कि पुलिस जांच गहनता से जारी है और आरोपियों को वित्तीय संपत्तियों की जांच भी की जा रही है। उन्होंने कहा कि जहां जांच में जो भी तथ्य सामने आ रहे हैं उन्हें उन्हें के आधार पर चालान कोर्ट में समक्ष रखा जाएगा। 24 अप्रैल को जेओआई परीक्षा दौरान नकल का मामला M L S M college Sundernagar में सामने आया था। प्रदेश भर में पाँच सौ सतारह केंद्रों में JOA IT की परीक्षा ली गई। इसी बीच Sundernagar M L S M college के परीक्षा केंद्र में नकल करते अभ्यर्थी को गिरफ्तार किया था। सुंदरनगर पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर 12 घंटों के भीतर इस गुत्थी को सुलझा लिया था। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जितने भी आपके आरोपी थे Paper Leak को, उन सभी को यहाँ पे जमानत मिल चुकी है। और आगे हमारे पास इसके रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी तो आपको इस चैनल पे अपडेट जरूर मिल जाएगी। और दोस्तों अगर हम बात करें कि आपका पेपर अभी रद्द होगा या कैंसिल होगा, तो ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है। तो अभी तक की जो न्यूज़ है उसमें यही है कि आपका पेपर बिल्कुल भी कैंसिल नहीं होगा, क्योंकि आरोपी यहाँ पे सबके सब पकड़ लिए गए हैं और उनको जमानत भी मिल चुकी है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अभी जो है पेपर आपका रद्द नहीं होगा। धन्यवाद फ्रेंड्स।